गाइस इस video में मैं आपको बताऊंगा गाइस कि जो privo personal loan application है गाइस, अगर आप उसकी मदद से यहाँ पर loan के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप उसमें किस तरह से loan के लिए अप्लाई करोगे गाइस, पूरी प्रोसेस मैं आपको आज की इसी video में बताऊंगा। तो गाइस video को आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है और video को आपको लास्ट तक देखना है। मैं यहाँ पर प्रीवो एप्लीकेशंस की मदद से पर्सनल loan को लेकर दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले गाइस आपको इस एप्लीकेशंस को डाउनलोड करना होगा, तभी जो है हम इसमें यहाँ पर loan के लिए अप्लाई कर पाएंगे। डाउनलोड की लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हो और प्ले स्टोर पर भी आपको ये काफ़ी आसान तरीके से मिल जाएगी। यहाँ पर बस आपको privo loan app लिखकर सर्च करना है। जो पहली एप्लीकेशन आएगी जो कि आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल रही है, ये वाली एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। अभी गाइस इंस्टॉल करने के बाद में आपको जस्ट इसको ओपन नहीं करना है, ओपन हम बाद में करेंगे। पहले इसके बारे में कुछ बेसिक से डिटेल्स देख लेते हैं जो हमें पता होनी चाहिए। सबसे पहले गाइस हम इसके डाउनलोड की अगर बात करें तो यहाँ पर 5 लाख प्लस इसके डाउनलोड हो चुके हैं। और भी अगर हम थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और इसकी रेटिंग की अगर बात करेंगे तो यहाँ पर 3.4 की इसकी यहाँ पर रेटिंग है जो कि काफ़ी बढ़िया है, वो आप देख लीजिए। यहाँ पर काफ़ी सारे यूज़र्स ने इसे रेट भी किया हुआ है, 5 स्टार काफ़ी यूज़र्स ने दिए हुए हैं, उसके साथ में मतलब 1 स्टार भी यहाँ पर काफ़ी सारे यूज़र्स ने दिए हुए हैं, लेकिन पॉजिटिव रिव्यू थोड़े ज़्यादा है, नेगेटिव भी काफ़ी सारे हैं। तो हम दोनों ही देख लेंगे गाइस, आप भी यहाँ पर दोनों ही देख लीजिए। उसके बाद में आपको क्या करना है, loan के लिए अप्लाई करना है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इसके बारे में एक और डिटेल देख लेते हैं हम गाइस। यहाँ पर डाटा सेफ्टी वाला जो ऑप्शन है, डाटा सेफ्टी हम देख लेते हैं यहाँ पर कि कौन-कौन से डाटा हमारे इसमें से कलेक्ट करती है। सी डिटेल्स पर अगर मैं क्लिक करूँगा तो रही गाइस डाटा शेयर करने की बात, तो यहाँ पर जो है ये एप्लीकेशन हमारा जो डाटा है गाइस वो शेयर करती है। आप देख सकते हो data that may be shared with other companies और ऑर्गेनाइजेशंस, मैसेज वगैरह ये हमारा ये शेयर करती है, वो आप देख लीजिए। अभी अगर हम यहाँ पर डाटा कलेक्टेड की बात करें तो यहाँ पर काफ़ी सारा डाटा हमारा यहाँ से कलेक्ट करती है, जिसकी लोकेशन हो गई। यहाँ पर लोकेशन, फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन जैसे कि name, email address, user IDs, address, phone number and other information. Financial information भी हमारी यहाँ पर कलेक्ट करती है, ऐप एक्टिविटी और डिवाइस और अदर आईडीज, कुछ इस तरह से डाटा। अभी गाइस हम अगर हम इन्हें रिक्वेस्ट करें कि आप हमारे डाटा को डिलीट कर दीजिए तो यहाँ पर वो भी संभव नहीं है, क्योंकि उन्होंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि डाटा कांट बी डिलीटेड। यहाँ पर आप देख सकते हो। इस एप्लीकेशन के बारे में थोड़ी सी डिटेल्स और देखेंगे। यहाँ पर अबाउट दिस ऐप वाले ऑप्शंस पर चलकर यहाँ से इसका इंटरेस्ट ऑफ रेट वगैरह हम यहाँ से देख लेंगे। अबाउट दिस ऐप पर अगर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ से आपको 2 लाख तक की क्रेडिट लिमिट जो है गाइस यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे जीरो प्रोसेसिंग फीस के तौर पे। यहाँ पर सिर्फ इन्होंने बता रखा है, प्रोसेसिंग फीस तो होती ही है गाइस। अभी हम इसके बारे में कुछ डिटेल्स यहाँ से देख लेते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने काफ़ी सारे यहाँ पर दिए हुए हैं, लेकिन हम loan का एग्जाम्पल देखते हैं। लोन्स रेंज अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो 20,000 से लेकर 2 लाख तक का हम यहाँ पर loan प्रोवाइड करते हैं। टेन्योर इसका मिनिमम जो रहेगा 3 मंथ और मैक्सिमम जो रहेगा 60 मंथ तक का हो सकता है। इंटरेस्ट रेट की अगर बात करें तो कम से कम तेरह पॉइंट उनपचास परसेंट से पर एनम से लेकर तो मैक्सिमम उनतीस पॉइंट नाइन्टी नाइन पर एनम रहेगा। प्रोसेसिंग फीस इसकी मिनिमम वन परसेंट रहेगी और मैक्सिमम तीन परसेंट रहेगी। ये आप दोनों ही देख लीजिए। Not applicable for Privo squad, ये कुछ है। GST applicable of the processing fees, GST भी रह सकती है उसमें। अभी ये वर्क कैसे करती है ये भी आप यहाँ से देख सकते हो कि हमें कौन कौन सी डिटेल्स यहाँ से पूछी जाएंगी। तो download the Privo and setup your profile, complete the KYC and process setup a auto pay और choose amount based on your need, वो आप देख लीजिए। इन्होंने एक एग्जांपल यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है, वो एग्जांपल हम देख लेते हैं, उसके बाद में यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई करके देखेंगे। तो यहाँ पर इन्होंने एक लाख का एग्जाम्पल यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है। टेन्योर इसका बारह मंथ तक का है। यहाँ पर इसमें जो इंटरेस्ट ऑफ रेट रहेगा वो चौदह परसेंट पर एनम रहेगा। ई एम आई इसकी बनेगी आठ हज़ार नौ सौ उनासी। इंटरेस्ट पेएबल जो रहेगा वही आठ हज़ार नौ सौ उनासी और इसमें processing fees one percent plus G S T रहेगी। तो टोटल हो जाएगा हमारा एक हज़ार एक सौ अस्सी, यानी कि ग्यारह सौ अस्सी रुपये। अभी the total cost of loan जो हमारा बनेगा वो एक लाख सात हज़ार सात सौ अड़तालीस रुपये का बनेगा। और यहाँ पर जो हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे वो अमाउंट रहेगा अंठानवे हज़ार छः सौ अट्ठाईस। और यहाँ पर जो है B P I broken period interest जो रहेगा वो एक सौ बानवे का रहेगा। तो कुछ इस तरह से इन्होंने यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है। ए पी आर की अगर इसमें बात करें तो ए पी आर यहाँ पर इन्होंने प्रोवाइड कर रखा है सोलह पॉइंट पैंसठ परसेंट का ये रहेगा, कुछ इस तरह से। और एडिशनल चार्जेस वगैरह आप यहाँ से देख सकते हो, इसमें यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है। अगर इससे अगर गाइस आपको यहाँ पर कस्टमर केयर से बात करनी है, कॉन्टैक्ट इनको करनी है, तो यहाँ पर इन्होंने प्रोवाइड कर रखा है इनकी डिटेल्स वगैरह, आप यहाँ से इनको कस्टमर केयर से कॉल कर सकते हैं। इन्होंने यहाँ पर नंबर भी प्रोवाइड कर रखा है, तो आप देख लीजिए। अभी हम यहाँ से क्या करते हैं कि इसमें सिंपली अप्लाई करके देखेंगे। तो सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। गाइस मैं यहाँ पर आपको डिटेल्स इसलिए बताता हूँ ताकि आपको गाइस इस एप्लीकेशन के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी रहे। जिस भी एप्लीकेशन की मदद से आप लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आपको उस एप्लीकेशन के बारे में डिटेल्स तो पता होनी ही चाहिए गाइस। अभी आपको यहाँ पर सिंपली स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर मैं स्क्रॉल डाउन करते जाता हूँ। स्क्रॉल डाउन आप जैसे ही करते जाओगे तो यहाँ पर आपके सामने लॉगिन वाला एक ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको सिंपली लॉगिन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर को एंटर करना है। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद में आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी आपको एंटर करना है। उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शंस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ परमिशंस को अलाउ करना होगा, जिसकी लोकेशंस हो गया, कैमरा हो गया और एसएमएस हो गया। तो मैं कंटिन्यू वाले ऑप्शंस पर क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर आपसे परमिशन ली जाएगी, जो मैंने आपको बताया अभी, तो सारी परमिशंस को आपको अलाउ करना है। उसके बाद में आपके सामने प्रोसेसिंग लेगा और यहाँ पर कुछ इस तरह से ऑप्शंस आ जाएगा। कुछ डिटेल्स आपसे यहाँ पर पूछी जाएंगी, वो डिटेल्स मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आपको पर्सनल डिटेल्स फिलअप करनी है। इसमें आपको पहले में फुल नेम एंटर करना है जो आपके पैन कार्ड पर हो। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर एंटर करनी है। इस कैलेंडर वाले ऑप्शंस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर आपके पैन कार्ड के नंबर एंटर करना है, आपका करंट एड्रेस पिन कोड आपको यहाँ पर एंटर करना है और आपकी ईमेल एड्रेस आपको यहाँ पर एंटर कर देनी है। सारी डिटेल्स मैं यहाँ से एंटर करता हूँ गाइस। अभी गाइस यहाँ पर मैंने मेरी पर्सनल डिटेल्स जैसे ही एंटर करी तो यहाँ पर इन्होंने मेरे को प्रोवाइड कर दिया है गाइस कि रिजेक्टेड हो चुका है मेरी एप्लीकेशन। यहाँ पर आप देख पाओगे, sorry we can not process your application, currently we we were unable to verify your PAN. हमारे वेरीफाई को यहाँ पर ये वेरीफाई नहीं कर पा रहे हैं।
और हमें यहाँ पर loan के लिए भी अप्लाई इन्होंने मतलब अप्लाई तो किया हमने, लेकिन इन्होंने यहाँ पर हमारी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया है। आपके क्रेडिट स्कोर अगर गाइस अच्छे रहे तो यहाँ पर ये आपको डेफिनेटली loan के लिए प्रोवाइड करेंगे। मतलब अभी आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन आएगा गाइस कि कॉन्ग्रेचुलेसन आप इतने अमाउंट के लिए यहाँ पर एलिजिबल हो। उसके बाद में आपको केवाईसी वेरिफिकेशन करना होगा, उसमें आपका आधार कार्ड और आपकी एक सेल्फी ली जाएगी। उसके बाद में आपको बैंक डिटेल एंटर करनी होगी, बैंक में आपको ऑटो पे सिस्टम्स को एक्टिवेट करना होगा। उसके बाद में आपको loan की डिटेल्स प्रोवाइड कर देंगे और वहाँ पर आपके बैंक अकाउंट में आप ट्रांसफ़र करना चाहते हो, आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपका जो अमाउंट है वो आपके बैंक अकाउंट में सक्सेसफुली ट्रांसफ़र करवा देंगे। लगभग 24 से 48 घंटे का टाइम लगेगा और आपका जो अमाउंट है, जो भी आपको loan अमाउंट मिलेगा, वो आपके बैंक अकाउंट में ईजिली ये यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देंगे। फिलहाल मेरी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो चुकी है, लेकिन मैंने जो आपको स्टेप्स बताई है वही आपसे पूछी जाएंगी। अभी मैं यहाँ पर गो टू होम पर क्लिक करूँगा। अभी गाइस मेरे एप्लीकेशन यहाँ पर उन्होंने सबमिट नहीं किए, लेकिन आपकी एप्लीकेशन यहाँ पर डेफिनेटली यहाँ पर ये प्रोवाइड करेंगे अगर आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा रहा तो। अगर आपका गाइस क्रेडिट स्कोर अच्छा नहीं रहा तो फिर गाइस ये आपको अमाउंट प्रोवाइड नहीं भी कर सकते हैं। जैसा मेरा रिजेक्ट किया आपका भी रिजेक्ट हो सकता है। तो गाइस कुछ इसी तरीके से यहाँ पर आप जो है प्रीवो एप्लीकेशंस की मदद से personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। आशा करता हूँ गाइस कि आज की हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। चैनल पर अगर पहली बार आएंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे अमेजिंग वीडियो आपको मिलती रहे।